Equity shares के अगेंस्ट में लोन कैसे लेते हैं, इक्विटी शेयर्स के अगेंस्ट में लोन लेने का फायदा क्या होता है और यहाँ पर आपको कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन मिलेगा, हर एक चीज को डिटेल में कवर करने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। इससे पहले हम लोगों ने काफी बार सुना है लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी के बारे में, लोन अगेंस्ट गोल्ड के बारे में, लेकिन stock market में इन्वेस्टमेंट करने वाले अपने इन्वेस्टमेंट के स्टेक को, अपने demat account के शेयर्स को गिरवी रख के यहाँ पर लोन ले सकते हैं। और जैसे हम लोग प्रॉपर्टीज के अगेंस्ट में लोन लेते हैं, सेम तरीके से हम लोग इक्विटी शेयर्स के अगेंस्ट में भी लोन ले सकते हैं। जब हम लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन निकाली जाती है और उस प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन से थोड़े कम अमाउंट पर हम लोगों को लोन दिया जाता है। जब कभी भी हम लोगों को इक्विटी शेयर्स के अगेंस्ट में लोन चाहिए होता है तब हम लोग जाते हैं बैंक के पास और यहाँ पर बैंक हमारे इन्वेस्टमेंट की वैल्यूएशन निकालती है और उस इन्वेस्टमेंट की वैल्यूएशन के हिसाब से हम लोगों को लोन देती है। और समटाइम हम लोगों को एटी परसेंट का लोन मिलता है, समटाइम हम लोगों को सेवेंटी परसेंट का लोन मिलता है और बहुत बार यहाँ पर हम लोगों को सिक्सटी परसेंट के आसपास का भी लोन मिलता है, जो कि कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आपने कौन से इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में इन्वेस्टमेंट किया है, कौन से कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह आता है कि आपको इस लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है। इनिशियली एक दो साल पहले मार्केट में बहुत कम प्लेयर्स थे जो आपको इस तरीके का लोन प्रोवाइड करते थे, लेकिन आजकल बहुत सारे बैंक्स और एनबीएफसीज हो गई हैं जो आपको इस तरीके का लोन प्रोवाइड करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर इक्विटी शेयर्स के अगेंस्ट में आप लोन ले सकते हैं एचडीएफसी बैंक से, आईसीआईसीआई बैंक से और बजाज फिनसर्व और मुथूट फाइनेंस जैसी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से भी। इसके बाद मैं आपको बताता हूं कि इक्विटी शेयर्स के अगेंस्ट में लोन लेने के फायदे क्या होते हैं। सबसे पहला फायदा ये होता है कि जिस इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है, जिस कंपनी के शेयर्स में भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है, वो कंपनी अगर डिविडेंड अनाउंस करती है तो ये डिविडेंड भी आपको ही मिलेगा। और सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, अगर कोई कंपनी कॉर्पोरेट एक्शन भी डिक्लेयर करती है तो इस कॉर्पोरेट एक्शन का बेनिफिट भी आपको ही होगा। अगर आपने बैंक के पास शेयर्स को प्लेज रखा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके जो भी डिविडेंड होंगे, आपके जो भी कॉर्पोरेट एक्शन डिक्लेयर होंगे वो आपको नहीं मिलेंगे। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर आप इस तरीके का लोन लेते हैं तो यहाँ पर आपके वेल्थ इंक्रीज होते रहती है। जी हाँ, भले ही आपने आपके शेयर्स को प्लेस करके रखा है लेकिन इनकी value day by day increase होती रहती है, तो यहाँ पर अल्टीमेटली फाइनल बेनिफिट आपको ही मिलेगा। और last but not the least, सबसे आखिरी बात रही इंटरेस्ट रेट की, तो यहाँ पर होम लोन और personal loan के मुकाबले बहुत ही कम इंटरेस्ट होता है, क्योंकि एक तरीके का सिक्योर लोन होता है और अगर आप इस लोन का रिपेमेंट टाइम पर नहीं करते हैं तो बैंक के पास ये फुल अथॉरिटी होती है कि बैंक आपके शेयर्स को सेल करके अपने लोन के अमाउंट को रिकवर करे। अब सबसे बड़ा सवाल आपके मन में ये आता होगा कि आपको कितने अमाउंट का लोन मिल सकता है। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया है कि आप कौन से इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में इन्वेस्टमेंट करते हैं, कौन से कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको लोन कितना मिलेगा। क्योंकि stock market में कौन सी कंपनी के शेयर्स कितना ग्रो करेंगे और कौन सी कंपनी के शेयर्स कितना गिरेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। तो यहाँ पर बैंक के पास एक पर्टिकुलर लिस्ट होती है और इस लिस्ट के अकॉर्डिंग बैंक आपको लोन देता है। अगर आप लोगों ने ब्लू चिप कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है और अपने पोर्टफोलियो पर लोन लेना चाहते हैं तब यहाँ पर आपको कंपैरेटिवली ज्यादा अमाउंट का लोन मिल सकता है। और एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप लोगों ने येस बैंक के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है, आपने वोडाफोन आइडिया के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है और इन शेयर्स पर लोन लेना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट होगा। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं और अगर आप stock market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो demat account ओपन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पर जाकर आप demat account ओपन कर सकते हैं और stock market में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.